कायाकल्प डिसीजन मेकर को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें, हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। धन्यवाद।
नमस्कार मेरे प्यारे भाइयों एवं बहनों, मैं हूं पंडित SK Tiwari. आप देख रहे हैं कायाकल्प डिसीजन मेकर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे ग्रह से संबंधित किस धातु का कड़ा हाथों में पहनना चाहिए जो हमारे लिए फायदेमंद हो। तो बने रहें हमारे साथ और देखते रहें कायाकल्प डिसीजन मेकर। हमारे शरीर में सारी धातुएं पाई जाती हैं। हमारे हिंदू शास्त्रों में लिखा हुआ है कि जो इस ब्रह्मांड में है वही चीज़ हमारे शरीर के अंदर है। यानी हम शास्त्रों के अनुसार यह कह सकते हैं कि हमारा शरीर ही एक ब्रह्मांड है। इस बात को वैज्ञानिक भी सिद्ध कर चुके हैं कि हमारे शरीर में कई धातुएं पाई जाती हैं। धातु हमारे शरीर को एक प्रकार से संतुलित रखने की कोशिश करती हैं। जब भी इनकी कमी हो जाती है हमारे शरीर का संतुलन बिगड़ जाता है और कोई ना कोई रोग हमें होता है। एक उदाहरण से इसको समझने की कोशिश करिए। हमारे शरीर में लोह तत्व की कमी हो जाती है तो पांडु नामक रोग, जिसे हम पीलिया कहते हैं, वो हो जाता है। जिंक की कमी हमारे शरीर में जब हो जाता है तो हमारा पेट खराब हो जाता है, हमें दस्त की शिकायत हो जाती है और जब हम इनसे संबंधित दवाइयों का सेवन कर लेते हैं तो यह ठीक हो जाता है। दवा हमारे शरीर में उस धातु की पूर्ति कर देता है और हमारा रोग ठीक हो जाता है। ऐसे ही सारी धातुओं का कहीं ना कहीं उपयोग होता है। यह तो बात हो गई कि हमारे शरीर के जो अंदर धातु है वह किस प्रकार से काम करती है। अब आइए बात कर लेते हैं हम जो धातु धारण करते हैं वह किस प्रकार से काम करती है और उन धातुओं का किस ग्रह में वास होता है। मित्रों, हर धातु किसी न किसी ग्रह से संबंध रखती है। जब भी कोई ग्रह खराब स्थिति में होता है तो उससे संबंधित धातु को हम धारण करते हैं तो हमारे उस ग्रह को बल मिलता है और उस ग्रह से संबंधित जो भी चीज़ें होती है उनसे हमें फ़ायदा होता है, उसके बुरे प्रभाव में कमी आती है। अक्सर आपने देखा होगा कि लोहे का कड़ा ज़्यादातर लोग धारण करते हैं, लेकिन हर किसी को नहीं धारण करना चाहिए क्योंकि लोहा सबके लिए फ़ायदेमंद नहीं होता। तो आइए जान लेते हैं कि किस धातु से संबंधित कौन सा ग्रह है और उससे क्या फ़ायदा हमें मिल सकता है उस धातु को धारण करने से। सबसे पहले बात कर लेते हैं सोना की। सोना पहनने से हमारे चेहरे में तेज नज़र आता है, हमारे शरीर में स्फूर्ति व ताजगी बनी रहती है। शरीर में सोने का, सोने पर गुरु ग्रह का प्रभाव होता है। गुरु इसके देवता हैं। अगर किसी की जन्म कुंडली में गुरु ग्रह अच्छे भाव के स्वामी होकर अच्छा फल प्रदान न कर रहे हों तो किसी न किसी रूप में आप इसको जरूर धारण करें। आपके जीवन में गुरु का प्रभाव दिखना शुरू हो जाएगा। आप इस धातु की चेन, अंगूठी या कड़ा जो भी आप पहन सकते हैं, जरूर इसको पहनने की कोशिश करें। इससे गुरु ग्रह आपका मजबूत होगा। दूसरी धातु है चांदी। जिनकी मानसिक स्थिति सही ना रहती हो, मन में विकार हो, मन स्थिर न रहता हो, रात को नींद ना आती हो, एक प्रकार का अनजाना भय बना रहता हो, उन्हें किसी न किसी रूप में चांदी जरूर धारण करना चाहिए। चांदी में आप सभी जानते हैं चंद्रमा का वास होता है। हमारा मन सबसे ज़्यादा इसी ग्रह से प्रभावित होता है। अगर आपके साथ ऐसी स्थितियां बनती हैं तो किसी न किसी रूप में आप चांदी जरूर धारण करें। चाहे आपके पास ज़्यादा ना हो तो एक अंगूठी चांदी की बनवाइए, उसमें और कुछ भी ना लगा हो, खाली चांदी की अंगूठी हो, आप उसे सोमवार के दिन जरूर धारण करें। अगर किसी की जन्म कुंडली में काल सर्प दोष बना हुआ है तो चांदी धारण करनी चाहिए। चांदी पहनने से चंद्रमा का बल बढ़ जाता है और जो आपके जीवन में अच्छे प्रभाव देने लग जाता है और उसके जो बुरे प्रभाव होते हैं उनमें कुछ कमी आती है, तो आप इसको जरूर धारण करें। तीसरी धातु है तांबा। तांबा शरीर में रक्त को संतुलित करता है। तांबा मंगल की धातु है और शरीर में रक्त मंगल से देखा जाता है। यह धातु महिलाओं के लिए बहुत असरकारक होती है। मासिक धर्म को नियंत्रित करती है। चेहरे पर कील मुहासे फोड़े फुंसी अगर ज़्यादा हो रहे हों तो इस धातु के धारण से इन चीज़ों में कमी आती है। अगर रात में किसी भी रक्त में किसी भी प्रकार की कमी हो तो इस धातु को धारण करने से रक्त संबंधित सारे रोगों को लाभ पहुंचाता है। अगर जन्म कुंडली में मंगल अच्छे भाव में बैठा हो और किन्हीं कारणों बस अस्त हो या अंश बल में कमजोर हो तो तांबे की धातु में मूंगा धारण करने से सुख समृद्धि में वृद्धि होती है, आर्थिक कष्टों से छुटकारा मिलता है। अगर आप कर्ज से परेशान हैं तो कर्ज से मुक्ति मिलती है। आप तांबे को किसी भी रूप में अपने सामर्थ्य के अनुसार धारण कर सकते हैं। अगली धातु है लोहा। अगर आपकी जन्म पत्रिका में शनि अच्छे भाव के स्वामी होकर अच्छा फल प्रदान न कर रहे हों, लोहा जरूर धारण करें। लोहे का छल्ला या लोहे का कड़ा धारण कर सकते हैं। अगर आप बार बार बीमार पड़ते हो, व्यापार में नुकसान हो रहा हो, बार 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 आपको चोट लग रही हो, अचानक से खर्च बढ़ जाता हो, किसी न किसी रूप में लोहा आप धारण करें। तो मित्रों, यह था आज का धातुओं से आप अपने ग्रह को कैसे ठीक कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसी ही जानकारियां घर बैठे हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे। तो मिलते हैं फिर एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्ण।